Hello student, hello everyone, मैं Prashant Kanoje, assistant professor zoology. आज का हमारा टॉपिक है comprative anatomy of vertebrates hind limb. ये B.Sc सेकेंड ईयर के paper-1 के unit-2 से मैंने लिया है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने comprative anatomy of fore limbs की स्टडी की और इस वीडियो में हम comprative anatomy of hind limb की स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं पेंटाडेक्टाइलस लिम्स क्या होते हैं, जो कि इम्पोर्टेंट भाग है। तो पेंटाडेक्टाइलस जो लिम्स है वो करेक्टरिस्टिक फीचर है वर्टिब्रेट्स का। The hind limbs of vertebrates are the pentadactyl type. They are built on the same fundamental plan with some modification to suit the mode of the life. जीवन में जो उतार चढ़ाव आते हैं उसमें जो कार्य बनते हैं और वातावरण के हिसाब से, तो उसमें जो मॉडिफिकेशन होता है फंक्शन में वो इसमें पाया जाता है, लेकिन उनका जो फंडामेंटल जो प्लान है पेंटाडेक्टाइलस हाइंड लिम्ब का वो बराबर होता है, सेम होता है सभी वर्टिब्रेट्स में। तो ये टिपिकल हाइंड लिम्स जो है तीन सेगमेंट्स में बटा हुआ है, first segment, second segment, third segment. तो फर्स्ट सेगमेंट यहाँ से यहाँ तक आता है जो फीमर बोन्स कहलाती है, जिसे थाई बोन्स भी कहते हैं, और इसमें एक हेड पाया जाता है जो पेल्विक गर्डल के एसिटाबुलम से जुड़ता है। उसके बाद सेकंड पार्ट पाया जाता है, सेकंड बोन, सेकंड सेगमेंट, जिसमें दो बोन्स पाई जाती है, टीबिया और फिब्यूला, इसको हम सैंक भी कहते हैं। इसमें जो कि टीबिया और फिब्यूला पाई जाती हैं, और टीबिया जो है थोड़ी सी डेवलप्ड बोन्स होती है और ये जाकर पटेला बनाती है नी एरिया पर, जो कि फीमर और ये टीबिया मिलकर पटेला बनाते हैं, जो घुटने का ज्वाइंट कहते हैं, वो बनाती है। और जो फिब्यूला है थोड़ा सा वेट कैरी करने के लायक बोन्स बनती है। उसके बाद लेते हैं थर्ड सेगमेंट, जिसमें टॉर्सल, मेटाटार्सल्स और फैलेंजेस पाई जाती है। इसको हम फुट भी कहते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पोर्शन है ये कहलाता है थर्ड सेगमेंट। और थर्ड सेगमेंट में टार्सल्स बोन्स पाई जाती हैं, ये एंकल की बोन है। फिर ब्लैक कलर का जो आप देख रहे हैं वो मेटाटार्सल्स हैं, और फिर ये उंगलियों का जो पार्ट है उसको कहा जाता है फैलेंजेस। इस प्रकार ये फैलेंजेस और डिजिट्स भी कहलाती हैं। तो ये सभी वर्टिब्रेट्स में यही सेम प्लान में पाई जाती है। अब लेते हैं कंपैरेटिव एनाटॉमी ऑफ चारों वर्टिब्रेट्स एनिमल का। एम्फीबिया में फ्रॉग और रेप्टाइल्स में कैलोटिस, बर्ड्स में पिजन और मैमल्स में रैबिट की स्ट्रक्चर हम लेते हैं। तो hind limbs are found in amphibia, reptiles, birds and mammals. सभी में ये हाइंड लिम्स पाए जाते हैं। They are pentadactyl, हमको पहले से मालूम है पेंटाडेक्टाइल टाइप है। They are homologous organ, homologous organ है जो हैंड लिम्स है चारों के होमोलॉगस ऑर्गन है। फिर इंपॉर्टेंट एक करेक्टर है, they have the same structure but they do different function. Structure तो सेम है लेकिन उनके कार्य अलग-अलग होते हैं। इसके पश्चात the hind limb is use for hopping in frog, frog में होपिंग के काम आती है। क्राउलिंग इन रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स में क्राउलिंग के लिए काम आती है। पर्चिंग इन बर्ड्स, बर्ड्स में पर्चिंग के काम आती है। पर्चिंग मैकेनिज्म वो मैकेनिज्म है जिसमें कि बर्ड्स किसी शाखा में बैठती है तो वहाँ पर उसकी जो बॉडी वेट के कारण जो काफ्स मसल्स है खींच जाती है और उंगलियाँ जो है इंटरलॉकिंग होकर बंद हो जाती हैं। काफ्स मसल्स में जो फ्लेक्सर मसल्स है वो स्ट्रेच होकर खींच जाती है और उंगलियों को बंद कर देती है। और जब तक बॉडी वेट उस मसल्स में पड़े रहता है तब तक वो उंगलियाँ बंद रहती हैं, चाहे बर्ड सो भी जाए तो भी वो फर्क नहीं पड़ता। और जब जैसे ही बर्ड्स फ्लाई करती है बॉडी वेट ऊपर की ओर जाता है और वो मसल्स रिलीज हो जाती हैं और उंगलियाँ खुल जाती हैं, वो इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म खुल जाता है। इस कंडीशन को करते हैं, कहते हैं पर्चिंग मैकेनिज्म। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है बर्ड्स का, जो कि फ्लाइट एडेप्टेशन का पार्ट है। और मैमल्स में जब हम देखते हैं तो मैमल्स की जो हैंड लिम्स हैं, यदि हॉर्स के केस में है तो रनिंग के काम आती है, और एक्वेटिक मैमल्स है तो वो स्विमिंग के काम आती है, और मनुष्य है तो वो वॉकिंग के काम आती है। तो हैंड लिम्स में सबसे पहला भाग लेते हैं फीमर का, जो कि फर्स्ट पार्ट है। ये है फीमर बोन्स फ्रॉग की, ये फीमर बोन्स है रेप्टाइल्स की, ये फीमर बोन्स है बर्ड्स की, और ये फीमर बोन्स है मैमल्स की। सभी में फीमर बोन्स पाई जाती है, सभी में पहला सेगमेंट्स बनाती है, फर्स्ट सेगमेंट थाई एरिया बनाती हैं। सभी में हेड पाए जाते हैं और सभी का हेड जो है एसिटाबुलम ऑफ पेल्विक गर्डल से जाकर जुड़ता है। सेकंड पार्ट आप देखेंगे इसको कहते हैं सेकंड भाग, जो कि टीबिया और फिबुला बोन से बनती है। तो जो फ्रॉग के केस में हम देखें तो जो सेकंड सेगमेंट में टीबिया और फिबुला एक लंबी बोन्स होती है, कुछ मुड़ी हुई होती है, दोनों सिरों पर चपटी बोन्स होती है, दो अस्थियों के मिलने से बनती है टीबिया एवं फिबुला। ये जो एक पार्ट है यहाँ पर टीबिया और फिबुला आपस में मिली हुई हैं, एक सेपरेट बोन नहीं है, मिली हुई बोन्स है। जबकि रेप्टाइल्स के केस में टीबिया और फिब्यूला सेपरेट बोन है और टीबिया जो है एक मजबूत बोन होती है। यहाँ पर देखिए ये टीबिया है और ये फिब्यूला है रेप्टाइल्स के केस में, और बीच में गैप पाया जा रहा है और दोनों सेपरेट बोन है। इसके बाद मैं बर्ड्स के केस में आप देखेंगे टीबिया और फिब्यूला, फिब्यूला जो है वेस्टिजियल होता है, ये जो फिब्यूला है ये वेस्टिजियल होता है, और ये जो है टीबिया जो है टार्सल्स के साथ में मिलकर टीबियो टार्सस बनाता है, टीबियो टार्सस बनाता है, जो कि ये इसका इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है। और जब हम मैमल्स का केस लेते हैं तो टीबिया एंड फिब्यूला दो, दो बोन्स तो हैं लेकिन सिरे में जुड़ी रहती हैं, ये आपस में आकर यहाँ पर सिरे में ये जुड़ी हुई पाई जाती हैं। ये टीबिया है, ये फिब्यूला है। तो इस प्रकार ये सेकंड खंड जो है, सेकंड सेगमेंट बनता है। तो थर्ड सेगमेंट में आते हैं टर, इसको कहते हैं एंकल एरिया। जो टार्सल्स जो बोन्स है, यह टार्सल्स बोन्स जो है दो लेयर में व्यवस्थित रहती है फ्रॉग के केस में। फर्स्ट लेयर में टार्सल्स दोनों सिरों पर जुड़ी होती है, इनको एस्ट्रागेलस या टीबियली कहा जाता है। ये देखो यहाँ पर दो पंक्तियों में ये जुड़ी हुई है, इसको हम कहते हैं एस्ट्रागेलस, टीबिया के पास में है इसलिए टीबियली, तथा कैल्केनियम या फिबियली कहा जाता है। और जो फिबिया के पास में है उसको हम फिबियली या कैल्केनियम कहा जाता है। सेंट्रल एक दूसरी पंक्ति में पांच टार्सल्स जिसमें सेकंड थर्ड फोर्थ आपस में जुड़कर एक अस्थि बनाती हैं। ये जो सेकंड थर्ड फोर्थ आपस में जुड़कर ये एक बोन्स बनाती हैं फ्रॉग के केस में। और जब रेप्टाइल्स का केस हम देखें तो टार्सल्स की संख्या तीन होती है, जिसमें एक बड़ी टीबियोफिबुलर कहलाती है और दो छोटे आकार की अस्थियां होती है। एक जो बड़ी है वो देखो ये टीबियोफिबुलर, टीबियली और फिबियली, टीबिया के पास वाली टीबियली, फिबुले के पास वाली फिबियली, और ये डिस्टल टार्सल्स का निर्माण करती है रेप्टाइल्स के केस में। बर्ड्स के केस में टार्सोमेटाटार्सस एक लंबी बोन होती है जिसके पास के सिरे में एक अवतला जबकि दूरस्थ सिरे पर एक तीन भिन्नित घिर्री वाली तीन अंगुलियों की अस्थि संधि करती है। यह बोन्स दूरस्थ टार्सल एवं तीन मेटाटार्सल्स के जुड़ने से बनती है। तो यहाँ पर क्या बना रही है, टार्सो टार्सल्स, टार्सो मेटाटार्सल्स ये बोन्स बनाती है जो थर्ड सेगमेंट्स बर्ड्स का बनता है। उसी प्रकार मैमल्स के केस में टार्सल्स जो बोन्स है एंकल की बोन्स कहलाती है, इनकी संख्या छः होती है। और यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर जो है छः बोन्स होती है, इनकी संख्या छः होती है। पास में जो दो बड़ी होती है वो एस्ट्रागेलस, पास में जो दो बोन्स होती है वो कहलाती है एस्ट्रागेलस। यहाँ पर देखेंगे ये है एस्ट्रागेलस, दो बोन्स एस्ट्रागेलस एवं कैल्केनियम कहलाती है। दूरस्थ टार्सल चार होती है, चौथी एवं पांचवी जुड़कर एक और बोन्स बनाती है। तो इस प्रकार यहाँ पर ये टार्सल्स का भाग पाया जाता है मैमल्स के केस में। अब जब हम फुट एरिया से आगे बढ़ते हैं, यह टार्सल के बाद मेटाटार्सल्स में पहुँचते हैं, तो मेटाटार्सल जो फ्लॉक फ्रॉक के केस में इनकी संख्या पाँच होती है, जो कि पाँच की उंगलियों को दिखाती है। देखो ये पांच मेटाटार्सल्स यहाँ पर पाई जा रही है काले रंग में, डायग्राम में देखेंगे काले रंग का चित्र। जबकि रेप्टाइल्स के केस में ये पांच होती है, जब पांच उंगलियों की स्थिति को दर्शाती है। यहाँ पर भी ये पांच है और पांच उंगलियों की स्थिति को दर्शा रही है। जबकि बर्ड्स के केस में मेटाटार्सल की संख्या चार होती है। प्रथम मेटाटार्सल छोटी स्वतंत्र बाहर की ओर निकली, जबकि दूसरी सेकंड, थर्ड एवं फोर्थ भिन्नित होती है और दूरस्थ सिरे पर इंगित होती है। तो यहाँ पर मेटाटार्सल्स जो संख्या है यहाँ पर बर्ड्स के केस में दिखा रही है। उसी प्रकार मैमल्स में जो चार मेटाटार्सल्स सेकंड, थर्ड, फोर्थ एवं फिफ्थ पाई जाती है। सेकंड, यहाँ पर चार मेटाटार्सल्स पाई जा रही है, आप देखिए डायग्राम में ब्लैक कलर का। और अन्य जो स्तनी प्राणियों में पांच मेटाटार्सल्स होती हैं, विभिन्न प्रचलन के कारण रूपांतरित होती हैं। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ लोकोमोशन के कारण मैमल्स में कभी-कभी ये पांच भी पाई जाती हैं और रूपांतरित होती हैं। इसके बाद जब उंगलियों की संख्या हम देखते हैं तो उंगलियों की संख्या जो फ्रॉग के केस में पाँच पाई जाती है, रेप्टाइल्स के केस में भी ये पाँच पाई जाती है। और यहाँ पर चार उंगलियाँ पाई जाती हैं जो कि बर्ड्स के केस में है, और यहाँ पर पांच उंगलियाँ पाई जाती हैं मैमल्स के केस में। इस प्रकार यह comprative anatomy of hind limbs हमने आज स्टडी की और पूरे पेंटाडेक्टाइल्स जो एनिमल हैं उनके हैंड लिम्ब का हमने कंपैरेटिव एनाटॉमी स्टडी किया। धन्यवाद, thank you.